नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूप चैनल एक्पार्मेंट गुरू पर दोस्तों टाटा इस्टिल में आई टे आई पास छात्रों के लिए नई भरती निकालीगी यह ओल इंडिया केंडिडेट्स के लिए भरती है महिला एवाम पूरू सभी के आई टे पास छात्रों के लिए तो आपको यह मोक अपने हाथ से नहीं जाने देना इसमें आपको डेफिनेटल अपलाई करना होगा तो मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा आप इसमें कैसे आविदन कर सकते हैं साथ ही आपको अपलाई करने का लिंक और आधिकारिक न अपरेंडिशिप हैं क्वालिफिकेशन यहां पर जो मांगे की है 10 प्लस आई-टे वाले चात्र यहां पर आविदन कर सकते हैं जॉब लोकिशन ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स जॉब लोकिशन ओल इंडिया में आपको टाटा स्टिल प्लांट में आपको जॉब करने का salary guys यहांपर आपको Tata Steel में इदि आपका selection होता है उसके बाद आपको interview करवाए जाएगा interview conduct होने के बाद इदि आपका selection हो जाता है तो यहांपर आपको apprenticeship के दोरान जो government rule के हिसाब से आपको यहांपर salary दिया जाएगा एक साल के बाद इदि आप उसमें permanent हो जाते हैं तो आपको package अच्छा खासा यहांपर मिलने वाला है eligibility criteria के बारे में जान लेते हैं तो guys यहांपर Tata Steel में आविदन करने के लिए आपकी किसी भी सरकारी माहिने तप राप तो संस्तान से 10 वी के साथ ITI पास आप होने चाहिए NCVTO चाहिए SCVTO प्राइवेट और सरकारी दोनों ITI वाले चात्र यहांपर आविदन कर पाएंगे इसके अधरिक पुरूशों के लिए 60% होना चाहिए ITI में और महिलाओं के लिए और ट्रांजेंडर के लिए 55% होना अनिवाईड होगा ITI में जो आपका ट्रेड वाल्ट्रेट के कैंड़ेट साप यहांपर आविदन कर सकते हैं ITI में जो आपका लास्ट देट है इसमें आविदन करने के लिए Tata Steel में तो यहांपर आविदन के प्रिक्रिया 15 मार्स से सुरू हो चुकिया तता अंधिम्तिति यहांपर 25 मार्स 2024 से पहले आपको आविदन करना होगा यहांपर आप इसमें आविदन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आविदन फर्म भरना होगा उसके बाद आप सौट लिस्ट हुए छात्रों को इंटर्वू के बाद आपका डॉकुमेंट वेरिफिकेशन करवाय जाएगा उसके बाद आपको यहांपर जॉइनिंग दिया जाएगा आप यहांपर देख सकते हैं आपर पूरा पूर्सेस बताया गया है सबसे पहले आपको अपलाई करना होगा फिर आपका सीवी शॉट इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर कि आपको आवधन करना होगा जिसका लिंक हम आपको निचे देंगे उस लिंक पर किलिक करके सभी जानकारी को आपको नॉटिफिकेशन को डाउनलूड करके अच्छे से पढ़ लेना उसके बाद ही आप इसमें आवधन करने के लि दोस्तों नई भरती की जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट पर विजिट करते रहें इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में में दे दूँगा या तो फिर आप डिरेक्ली गूगल पर आकर के सर्च करना है आपको www.itijobguru.com तो हमारा वेबस